आज मैं आप सभी लोगों के लिए सब्जी में डालने वाला गरम मसाला बनाने जा रही हूँ और आप इसे आसानी से बना सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने ली है दालचीनी। ये एक लकड़ी की तरह होती है और इसको मैंने अंदर की तरफ से कपड़े से पोंछ लिया है क्योंकि इसमें धूल या मिट्टी भी होती है। और ली है बड़ी इलायची, जावित्री, मिक्स की हुई जावित्री और लौंग। ये एक स्टार अनीज फूल होता है। और ली है काली मिर्च, जायफल और लिया है जीरा। अब मैंने लिए हैं तेज़ पत्ते और तेज़ पत्ते को मैंने कपड़े से इस तरह से पोंछ लिया है। साथ में लिया है काला जीरा, छोटी इलायची और पोस्ते के दाने। पोस्ते के दाने डालने से ग्रेवी बहुत ही अच्छी बनती है। और अब मैं सभी मसाले थोड़े-थोड़े करके इस मिक्सी जार में डालूँगी। आप जब भी मसाले पीसें तो मिक्सी जार में थोड़े कम मसाले डालकर पीसें, नहीं तो मिक्सी जार गर्म हो जाता है। और अब मैं इसे पीस लूँगी। आप अपनी पसंद के हिसाब से इसमें मसाले थोड़े कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, आपके पास जो हो। तो अब मैं इसे पीस लूँगी। और अब आप देख सकते हैं कि मैंने इसे पीस लिया है। और अब इसे पीसने के बाद मैं और भी मसाले इसी में थोड़े-थोड़े करके पीसूँगी। थोड़ी सी डाली है हींग, अगर आप चाहें तो डाल सकते हैं। और इसे भी मैंने पीस लिया है, आप देख सकते हैं। अब मसाले निकालने के बाद मैंने ली है दालचीनी। दालचीनी को मैंने पहले इमाम दस्ते में डाला है और इसको मैं कूट लूँगी ताकि इसके छोटे-छोटे टुकड़े हो जाएं और मिक्सी में आसानी से पिस जाएं, नहीं तो मिक्सी ख़राब होने का डर रहता है। तो मैंने इन्हें कूट कर रख लिया है और अब मैं इसे भी पीस लूँगी।
तो दालचीनी को भी मैंने पीस लिया है, आप देख सकते हैं। इसका पाउडर भी बनकर तैयार है। और अब मैंने लिए हैं तेज़पत्ता। तेज़पत्ता को मैं इस तरह से तोड़ लूँगी, आप चाहें तो चाकू से भी कट कर सकते हैं। थोड़ी सी मैंने इसमें दालचीनी भी डाल दी थी ताकि तेज़पत्ता आसानी से कट जाए। तेज़पत्ता पीसने में थोड़ा टाइम लगता है। और अब मैंने ली है ये छन्नी और थोड़ा-थोड़ा मसाला डालते हुए इसे छान लूँगी ताकि सभी मसाले अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो जाएं। अब इसे मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं कि सब्जी का टेस्टी मसाला कैसा बना है। और अब मैंने लिया है ये मसाले का दरदरा पाउडर, जिसे मैंने अभी छान कर रखा था। इसको भी मैंने दो तीन बार में पीस लिया है। और अब मैं एक बार इसे फिर से मिक्स करूंगी। और अब मैं इसे डालूंगी इस जार में। आप इस मसाले को पीसकर लगभग एक साल के लिए रख सकते हैं। आप इस मसाले को किसी भी सब्जी या वेज बिरयानी तहरी में भी डाल सकते हैं। इस मसाले को डालने से खाने का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और अगर आप सभी लोगों को मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, Comment kare, mere channel को Subscribe kare और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें।